अस्सलाम वालेकुम class, I am your biology teacher Anam Sayyad. So biology के हम लोगों ने दो चैप्टर्स कवर करने हैं, Human organ systems और सेकंड वन है हमारे पास सेल डिवीजन। तो हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है which is human organ systems, तो let's start with that. Okay, what is an organ system? अब ऑर्गन सिस्टम हमारे पास क्या होता है? अब हमारी बॉडी में डिफरेंट टाइप्स के ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं। जब एक टाइप के ऑर्गन, एक टाइप से मुराद जिनका फंक्शन थोड़ा सा सेम हो, ठीक है, जिस तरह हमारे हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है उसके अंदर डिफरेंट ऑर्गन्स, कोई एक ऑर्गन नहीं डिफरेंट ऑर्गन मिलते हैं और एक सिस्टम बना देते हैं। वो सारे के सारे ऑर्गन मिलके एक ही फंक्शन परफॉर्म करें तो हम उसको कह देते हैं ये एक organ system है और उसका हम एक स्पेसिफिक फंक्शन भी बता देते हैं। अब हमारे पास ये डिवीजन बनती कैसे? अगर हम इंडिविजुअल को देखें तो सबसे जो छोटा पार्टिकल है हमारे पास उसको हम कहते हैं एटम। जब हमारे पास एटम्स मिलते हैं तो मॉलिक्यूल बनता है, मॉलिक्यूल हमारे पास हो मिलेंगे तो हमारे पास ऑर्गेनेली बनती हैं, ऑर्गेनेली जब मिलेंगे तो सेल बनता है। अब सेल हमारे पास हर इंडिविजुअल जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है सब के सब सेल से मिलकर बने हुए हैं। अब हमारे पास जो सिमिलर टाइप के सेल्स होते हैं वो जब हमारे पास टुगेदर होते हैं तो हमारे पास टिश्यू बनता है, टिश्यू से हमारे पास बनते हैं ऑर्गन। जैसे ऑर्गन हमारे पास स्टमक है, लिवर है, ब्रेन है, हार्ट है, ठीक है, सारे के सारे हमारे पास ऑर्गन्स हैं। अब जो वो वाले ऑर्गन्स जिनका फंक्शन सेम होता है वो आपस में इकट्ठे होकर हमारे पास बनाते हैं organ system. जैसे हमारे पास डाइजेस्टिव सिस्टम अभी मैंने अभी बताया। अब डाइजेस्टिव सिस्टम में हमारे पास जैसे फेरिंग्स मुंह से स्टार्ट होता है, ठीक है, उसके अंदर स्टमक आ जाएगा, उसके अंदर स्मॉल इंटेस्टाइन है, लार्ज इंटेस्टाइन है, तो हमारे पास डिफरेंट किस्म के ऑर्गन मिलते हैं और हमारे पास एक organ system बनता है। अब ये सारे के सारे जब हमारे पास organ system मिलेंगे तो एक पूरे का पूरा इंडिविजुअल बन जाता है, जिसे हम लिविंग ऑर्गेनिज्म या हम ह्यूमन बीइंग अपनी एग्जाम्पल भी ले सकते हैं। So let's start with nervous system. अब nervous system भी हमारे पास क्या है, एक organ system है। Whenever a person gets injury on his foot while walking, he feels pain in his hand, immediately reach the injured site. अब क्या कह रहे हैं, अगर कोई एक ऐसा बंदा, जब हमें भी किसी पाँव में खुदा न खास्ता अगर चोट लग जाती है या चलते हुए या कोई भाग रहा है, ठीक है, तो क्या होता है हमें एकदम से दर्द होता है और हमारा जो हाथ है वो दर्द वाली जगह पे पहुंच जाता है। Who asks the hand to reach the site. अब हमें कौन कहता है वो बंदा, ऐसे कोई क्या चीज़ है हमारे अंदर जो हमें कह रही है कि तुम्हें यहाँ पर दर्द हुआ है उसको पकड़ो।
In fact, there is an organ system in our body which carries messages from one part of the body to another and coordinates body functions. ज़ाहिर सी बात है, हमारी बॉडी के अंदर कोई ना कोई एक ऐसा organ system present है जो कि सेंस कर रहा है हमारी बॉडी के अंदर कोई भी चेंज आ रहा है उसको और आगे उसके रिस्पॉन्ड कर रहा है हमारी बॉडी में जो भी चेंज आ रहा है इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंगली। अब हमें अगर कोई दर्द होता है या हमें कोई चीज़ गर्म फील हो रही है तो एकदम से हमारी बॉडी जो है सेंस कर लेती है, यस this is hot, ठीक है। तो हम फ़ौरन से अपना हाथ जो है वो पीछे कर लेते हैं। तो ये हमें सब मैसेजेस कौन पहुंचा रहा है? हमारी बॉडी में एक organ system है जिसको हम कहते हैं nervous system. ये सारे के सारे मैसेजेस हमारी बॉडी में कन्वे करता है, मतलब लेके जाता है और फिर उसके अकॉर्डिंगली हमारी बॉडी जो है वो रिस्पॉन्ड करती है according to the environmental conditions. This system is called nervous system और इसको हम कह देंगे nervous system. नेक्स्ट आ जाता है हमारे पास human nervous system consist of central nervous system and peripheral nervous system. अब जो हमारा ह्यूमन nervous system है इसके हमारे पास दो आगे हम इसकी इसको डिवाइड करते हैं ब्रांचेस में। एक आ जाता है सेंट्रल nervous system और एक आ जाता है हमारे पास पेरिफेरल nervous system. अब हम देख लेते हैं सेंट्रल nervous system में क्या है और पेरिफेरल nervous system में हमारे पास क्या आता है। तो central nervous system is composed of brain and spinal cord. हमारा ब्रेन और ये जो हमारी रीढ़ की हड्डी के अंदर स्पाइनल कॉर्ड होती है उसको हम क्या कह देंगे, सेंट्रल nervous system. जबकि पेरिफेरल nervous system में हमारे पास सारे के सारे जो नेटवर्क है नर्व्स का which connect the central nervous system to all parts of the body. अब ऐसा तो नहीं है कि हमारा ब्रेन जो है ऐसे कहीं ऐसा कि ऐसा ही पड़ा हो माइंड हमारी बॉडी के अंदर, उसको ज़रूर हमारी बॉडी के हर पार्ट से लिंक होना चाहिए, कनेक्शन होना चाहिए, ताकि जो भी हमारे बॉडी में कोई भी चेंजेस आ रही हैं उनको डिटेक्ट कर सके और ब्रेन तक मैसेजेस लेके जा सके और वापस बॉडी तक लेके आ सके। तो इस पूरे सिस्टम को जो लेके जाएंगे और लेके आना है वो सारा काम किसका होगा, नर्व्स का है। और वो नर्व्स किसके अंदर प्रेजेंट हैं, पेरिफेरल nervous system हम उसको कहते हैं, ठीक है। तो हमारे पास ये होगी दो ब्रांचेस nervous system की, which is the central nervous system and peripheral nervous system. Thank you so much.